निष्पक्ष में आपका स्वागत है, मैं अजय शर्मा। दो ऐसी इंटरनेशनल खबरें मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जो इस दुनिया को विश्व युद्ध तीन की तरफ धकेल सकती हैं। इजराइल के पूर्व प्रधानमंत्री Benjamin Netanyahu ने अभी तीन दिन पहले अमेरिका को वार्निंग दी है और उसको उन्होंने बाकायदा ट्वीट करके अमेरिका की जनता के नाम अपने उस वीडियो को शेयर किया है। वो मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दूंगा, आप उस एक मिनट के वीडियो को ज़रूर देखें जो इजराइल ने अमेरिका को चेताने के लिए दिया है। अमेरिका इजराइल वैसे बहुत अच्छे मित्र हैं, लेकिन ये मुद्दा इतना गंभीर है कि सीधे सीधे अमेरिका की जनता को एड्रेस किया है Benjamin Netanyahu ने कि वो अपनी लीडरशिप पर दबाव बनाए। ईरान और अमेरिका के बीच एक न्यूक्लियर ट्रीटी होने वाली है जिसे लेकर इजराइल ने बहुत चिंता व्यक्त की है। इजराइल का कहना है कि ईरान एक आतंकवादी मुल्क है और उसको अगर न्यूक्लियर पावर बना दिया गया, क्योंकि इस न्यूक्लियर ट्रीटी से वो तीन साल के अंदर यूरेनियम रिच हो जाएगा, dozens and dozens atom bomb बना पाएगा, न्यूक्लियर बम बना पाएगा और उसके पास इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स भी डेवलप करने की सुविधा बन जाएगी। तो ये ट्रीटी इतनी खतरनाक है और इस ट्रीटी का परिणाम ये होगा कि ईरान दुनिया में कहीं भी न्यूक्लियर स्ट्राइक करने में सक्षम हो जाएगा और ईरान की लीडरशिप एक गैर जिम्मेदार लीडरशिप है। Benjamin Netanyahu ने यह कहते हुए अमेरिका की जनता को चेताया है, अमेरिका के राष्ट्रपति को चेताया है। ये बहुत गंभीर मसला है क्योंकि दुनिया जिस दिशा में मुड़ रही है उसमें रशिया, चाइना और ईरान की एक एक्सिस बनने वाली है, जैसे कि कभी हिटलर के समय में जर्मनी, मुसोलिनी के समय में इटली और तोजो के समय में जापान की एक एक्सिस बनी थी जिन्होंने विश्व युद्ध को अंजाम दिया था। तो ये गंभीर मसला है, सबको इस विषय से अवगत होना चाहिए। लिंक में ज़रूर देखें और ऐसा एक प्रेशर इंटरनेशनल अमेरिका पे बनना चाहिए कि वो अपने निहितार्थों को जो अल्प समय के लिए हैं उनको नज़रअंदाज करके इस ट्रीटी से दूर हो जाए। दूसरा बहुत बहुत महत्वपूर्ण विषय है, अमेरिका की प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट Tulsi Gabbard ने धमाका किया है। उन्होंने सबूत पेश किए हैं, उनकी भी ट्वीट्स की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं कि Ukraine में अमेरिका की फंडेड 25 प्लस Biolabs हैं जिनमें खतरनाक पैथोजेंस पर काम हो रहा है, जो कि अगर रशिया के हाथ में लग जाते हैं तो रशिया उन्हें बायो वेपन्स बना के पूरी दुनिया में और पेंडेमिक ला सकता है। प्रश्न यह नहीं है कि रशिया ला सकता है या नहीं, अमेरिका इस तरह के कामों में क्यों लिप्त है, प्रश्न ये उठता है। अमेरिका ही वो देश है जो वुहान लैब में रिसर्च को फंड कर रहा था, जहां से कि कोरोना वायरस लीक हुआ।
तो अमेरिका की जो गतिविधियाँ हैं वो स्वयं बहुत संदिग्ध हैं। हमें नहीं भूलना चाहिए कि अमेरिका ने ही अपने हितों के लिए तालिबान को जन्म दिया था और तालिबान से ही पूरे विश्व में आतंकवाद को जन्म मिला। तो Ukraine की ये जो Biolabs हैं 25 प्लस, जिसमें Tulsi Gabbard ने सबूत दे के बताया है कि 250 बिलियन डॉलर की मदद अमेरिका Ukraine में कर चुका है इन फैसिलिटीज़ को डेवलप करने के लिए। क्यों पैथोजेंस पर इतना काम हो रहा है, इतने खतरनाक पैथोजेंस को क्यों विकसित किया जा रहा है बायो वेपन्स की तरह। और उन्होंने ये भी कहा है कि 2014 से ही ये रिपोर्ट है कि Ukraine की दो Biolabs पर रशिया कब्जा कर चुका है। तो ये बहुत गंभीर मसले हैं और जैसा कि बहुत से एनालिस्ट कह रहे हैं कि 2030 तक विश्व युद्ध तीन की स्थितियाँ निर्मित हो जाएंगी, लेकिन अभी समय है, अभी 2022 है, सात आठ साल में अगर अच्छा वैश्विक नेतृत्व आ सके, इजराइल और भारत को इसमें बहुत बड़ी भूमिका निभानी होगी कि इस तृतीय विश्व युद्ध को किसी भी तरह से ना होने दिया जाए, टाला जाए, क्योंकि दुनिया बहुत अधिक प्रगति कर रही है, टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में बहुत अधिक अनप्रेसिडेंटेड प्रगति की है, इसको डिस्ट्रॉय नहीं किया जाना चाहिए, इसको किसी भी तरह से सेव करना चाहिए। ह्यूमैनिटी बहुत आगे आ गई है, उसको पुनः वर्ल्ड वॉर में धकेल कर एकदम बारबेरिक एज में नहीं ले जाना चाहिए। ये सारी बातें हम सबको जानना चाहिए, इसलिए मैंने आपके सामने बात रखी। बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you very much.